प्यारे प्यारे बच्चों, DP Singh Classes प्रयागराज में जो इस समय टेस्ट सीरीज चल रहा है, golden and platinum test series, इस टेस्ट सीरीज में बेटा ऑलरेडी 5 टेस्ट हो चुके हैं। अब अगला जो टेस्ट है टेस्ट नंबर 6, उसका आज इंफॉर्मेशन हम देने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, टेस्ट न-, टेस्ट नंबर जो 6 है, इसमें टेस्ट सीरीज में already golden and platinum test series syllabus information, आज सिलेबस का पूरा इंफॉर्मेशन दिया जाएगा, किस डेट को टेस्ट होगा, कितने टाइम पर टेस्ट होगा, ये सारा इंफॉर्मेशन दिया जाएगा। तो गोल्डन प्लेटिनम जो टेस्ट सीरीज चल रहा है, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के रेगुलर टेस्ट हो रहे हैं, सारे बच्चे बहुत ही एनर्जेटिक मोड में टेस्ट दे रहे हैं और बहुत ही उनको बेनिफिट भी हो रहा है। तो टेस्ट देने से होता क्या है कि एक एक कॉन्सेप्ट स्टूडेंट धीरे धीरे सीखता जाता है, पता नहीं चलता है कि कैसे सीख रहे हैं, लेकिन वो सब स्टूडेंट उसको सीखता चला जाता है और अंत में अपने उद्देश्य को प्राप्त करता है। तो प्यारे बच्चों, जो अगला टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज नंबर 6, इसका डेट आप देखिए 27/10/23, यानी 27 अक्टूबर को, 27 अक्टूबर को ये टेस्ट है। फ्राइडे को हमेशा टेस्ट होता है, डेट हमेशा फ्राइडे ही रहता है। लेकिन अभी तक जो टेस्ट होता था वो 2:30 से 5:30 होता था, है ना, 2:30 से 5:30। लेकिन अब जो टेस्ट है, चूंकि धीरे-धीरे ठंड का सीजन आ रहा है और शाम को थोड़ा अंधेरा हो जा रहा है, जो दूर के बच्चे टेस्ट देने आते हैं उनको थोड़ा जाने में दिक्कत होता है, इसलिए टेस्ट की टाइम अब देखिए 2 बजे से 5 बजे तक रखा गया है। ये आप ध्यान दीजिएगा बेटा, ये नहीं कि मतलब 2 बजे से टेस्ट स्टार्ट हो गया और पहला वाला टाइम आपको मन में है और 2:30 बजे आ रहे हैं, आधे घंटे का टेस्ट छूट। इससे क्या होगा ना कि टेस्ट का रिदम आपका गड़बड़ाएगा। जो आप 3 घंटा बैठ के टेस्ट देते हो उसमें और डिस्टरबेंस में फर्क हो जाता है बेटा, इसलिए टाइम की विशेष ध्यान दीजिए। इस बार की टाइमिंग 2 से 5 है, 3 घंटे का टेस्ट 2 से 5, ठीक है। तो test series number 6, date and timing. इसके बाद से बेटा फिजिक्स का जो सिलेबस है इस बार golden and platinum test series 6 का, जिसमें कि फिजिक्स में फ्रिक्शन आएगा और collision, centre of mass, centre of gravity and rocket principle. तो फ्रिक्शन, जैसे न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन का टेस्ट हुआ था, तो उसी का अब सेकेंड पार्ट देखिए फ्रिक्शन है, यानी फ्रिक्शन में जितने सरफेस होते हैं सब रफ सरफेस होते हैं, जिसमें horizontal rough surface, inclined rough surface, vertical rough surface के सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे।
और ये कंप्लीट एक टॉपिक है, दो टॉपिक का, मैकेनिक्स के दो टॉपिक का क्वेश्चन आ रहा है। इसमें कोलिजन कंप्लीट रहेगा, law of conservation of linear momentum, centre of mass का कॉन्सेप्ट, सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट, रॉकेट प्रिंसिपल, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको देखने हैं। और फ्रिक्शन टॉपिक में horizontal rough surface, inclined rough surface, vertical rough surface, तीनों रफ सरफेस के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ये सब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रिक्शन से भी क्वेश्चन फिक्स एक आता है, कोलिजन सेंटर ऑफ मास से भी फिक्स एक या दो क्वेश्चन आ जाता है। दोनों इजी टॉपिक हैं, बढ़िया से आप तैयार कर सकते हैं और तैयार करके आकर के बढ़िया से आपको टेस्ट देना है बच्चों, आके टेस्ट देना है और टेस्ट एकदम ईमानदारी से दीजिए। टेस्ट में फुल टाइम आपको जब टेस्ट दीजिए तो पूरे तीन घंटे बैठ करके कंप्लीट क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और धीरे-धीरे अब आप अपने को सुधार कीजिए, जिससे कि बढ़िया आपके मार्क्स आवे। जहां गलतियां हो रही हैं उसकी अब आप सुधार कीजिए, ओके। और साथ में ये भी आप देखिए कि जो भी टेस्ट हो रहे हैं उसका सोल्यूशन भी प्रोवाइड कराया जा रहा है, यूट्यूब पे सोल्यूशन प्रोवाइड कराया जा रहा है, जिसमें केमिस्ट्री क्या टेस्ट नंबर फाइव में केमिस्ट्री का टोटल सोल्यूशन हमने अपलोड कर दिया है। फिजिक्स में 25 क्वेश्चन का सोल्यूशन हमने अपलोड कर दिया है। अभी 20 क्वेश्चन का सोल्यूशन अपलोड करना बाकी है। कल हम वीडियो नहीं बना पाए थे, थोड़ा सा हेल्थ इशू था, लेकिन उसको हम कल अपलोड करा देंगे बाकी 20 क्वेश्चन का, ठीक है। आज इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है टेस्ट नंबर सिक्स के, इंफॉर्मेशन, टेस्ट के टाइमिंग है ना, डेट एंड डे। इसके बाद से सिलेबस देखिए बेटा, केमिस्ट्री में कंप्लीट रिडॉक्स रिएक्शन आएगा, ठीक है। इसमें एक टॉपिक है रिडॉक्स रिएक्शन, फिजिक्स में दो टॉपिक है। इसके बाद से बायोलॉजी का देखिए बेटा, photosynthesis in higher plant and chemical coordination and integration, clear. Photosynthesis in higher plant एक टॉपिक रहेगा and chemical coordination and integration, इस तरह से दो टॉपिक बायोलॉजी में भी आ रहे हैं। ये बेटा मोबाइल नंबर है, किसी भी स्टूडेंट को टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना हो तो इस मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। ये ईमेल आईडी है और ये कोचिंग का एड्रेस है। ऑफलाइन आकर के कोचिंग में भी मिल सकते हैं, जिसमें रेगुलर ऑफलाइन क्लासेस, एक एक लाइन क्लासेस चल रही हैं, रेगुलर क्लासरूम टेस्ट भी हो रहा है और टेस्ट सीरीज की भी कंप्लीट व्यवस्था हम लोगों ने किया है, जिसमें कि सारे बच्चे बहुत ही ईमानदारी से टेस्ट दे रहे हैं। और जो भी पेपर बनाए जाते हैं एकदम लेवल इस तरह से रखा जाता है कि जो क्वेश्चन एग्जाम में आपके आ सकते हैं, जिस टाइप के आते हैं, कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड, इसी हिसाब से पेपर बना के कंप्लीट टेस्ट हो रहा है। बच्चे, जितने बच्चे टेस्ट दे रहे हैं बहुत ही एनर्जेटिक मोड में और खुश होकर के टेस्ट दे रहे हैं और धीरे-धीरे उनका सुधार होता चला जा रहा है, इंप्रूवमेंट होता चला जा रहा है।
तो ठीक प्यारे बच्चों, जो भी टेस्ट हुआ था उसका सोल्यूशन केमिस्ट्री का अपलोड हो चुका है। फिजिक्स में बस 20 क्वेश्चन का सोल्यूशन और हम अपलोड कर दे रहे हैं कल। और अगला जो टेस्ट है टेस्ट नंबर 6, इसका इंफॉर्मेशन हमने सिलेबस का दे दिया, उसी हिसाब से कंप्लीट आप तैयारी कीजिए और आकर के बढ़िया से टेस्ट दीजिए। अभी आगे जब टेस्ट धीरे धीरे आगे बढ़ेगा तो शुरू से फिर टेस्ट होगा, शुरू से जितना टेस्ट हुआ है कंबाइंड एक टेस्ट हो जाएगा, जिससे कि स्टार्टिंग से जो टॉपिक आप भूल चुके हैं, रिदम में नहीं है, उसको रिदम में लाने के लिए फिर शुरू से जब कंबाइंड एक टेस्ट हो जाएगा तो फिर आप पेज पलट के देखेंगे कि एक तरह से क्या-क्या इंफॉर्मेशन दिया है, क्या कॉन्सेप्ट है, तो फिर आपका तैयार हो जाएगा। तो ये जो टेस्ट सीरीज होता है बेटा, जो टेस्ट होता है, यही आपको परफेक्ट बनाता है। तो पढ़ाई के साथ साथ आपको रेगुलर टेस्ट देना है, टेस्ट सीरीज देना है, जिससे कि आपका अंदर सुधार होता चला जाए और अंत में आप अपने उद्देश्य को प्राप्त करें। ओके बेटा, ये इंफॉर्मेशन देना था। तो थैंक यू प्यारे बच्चों, जय हिंद।